नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। दर्शकों, आज चैत्र नवरात्रि का पांचवा दिन है, यानी मां स्कंद माता का दिन है। चैत्र नवरात्रि के पांचवें दिन में मां स्कंद माता की पूजा अर्चना की जाती है। मां की पूजा का लाभ आपको कैसे मिल सकता है, ये हम आज आपको बताएंगे और मां को प्रसन्न कैसे कर सकते हैं ये भी बताएंगे। माना जाता है कि जिसकी कृपा मां पर हो जाती है, मूर्ख व्यक्ति भी ज्ञानी हो जाता है। मां की उपासना से भक्तों की सारी इच्छाएं भी पूरी हो जाती हैं, भक्तों को मोक्ष मिलता है। मान्यता है कि इनकी पूजा से संतान की प्राप्ति भी होती है। तो आइए जानते हैं कि कैसे करें माँ की पूजा अर्चना।
प्रातःकाल स्नान करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। पूजा के स्थान पर स्कंद माता की मूर्ति स्थापित करें। इसके बाद पूजन आरंभ करें। माँ की प्रतिमा को गंगा जल से शुद्ध करें। इसके बाद फूल चढ़ाएं, मिष्ठान और पांच प्रकार के फलों का भोग लगाएं। छह इलायची भी भोग में चढ़ाई जाती हैं। कलश में पानी भरकर उसमें कुछ सिक्के डालें। इसके बाद पूजा का संकल्प लें। स्कंद माता को रोली कुमकुम लगाएं, माँ की आरती उतारें तथा मंत्र का जाप करें।
कहा जाता है कि माँ अपने भक्तों पर पुत्र के समान स्नेह लौटाती हैं। माँ की उपासना से नकारात्मक शक्तियों का नाश हो जाता है। वैसे तो माँ का स्वभाव बेहद ही सादा है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि माँ का स्वरूप कैसा है, माँ को क्या-क्या चीजें प्रिय हैं? तो आइए जानते हैं।
स्कंद माता कमल के आसन पर विराजमान है, इसी कारण उन्हें पद्मासना देवी भी कहा जाता है। माँ स्कंद माता को पार्वती एवं उमा नाम से भी जाना जाता है। माँ की उपासना से संतान की प्राप्ति होती है। माँ का वाहन सिंह है। माँ स्कंद माता सूर्य मंडल की अधिष्ठात्री देवी हैं। माँ की उपासना से परम शांति और सुख का अनुभव होता है। माँ स्कंद माता को श्वेत रंग प्रिय है। माँ की उपासना में श्वेत रंग के वस्त्रों का प्रयोग करें। माँ की पूजा के समय पीले रंग के वस्त्र धारण करें।
माँ कमल के आसन पे विराजमान रहती हैं और उन्हें पार्वती और उमा के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन क्या आप जानते हैं इसके पीछे की कथा? तो आइए जानते हैं कि माँ को ये स्वरूप कैसे मिला।
पौराणिक मान्यता के अनुसार तारकासुर नाम के एक राक्षस ने भगवान ब्रह्मा जी को प्रसन्न करने के लिए कठोर तपस्या की। उसकी कठोर तपस्या से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने उसे दर्शन दिए।
तारकासुर ने ब्रह्मा जी से अमरता का वरदान मांगा। इस पर ब्रह्मा जी ने तारकासुर को समझाया कि जिसने जन्म लिया है उसको मरना ही पड़ेगा। इस पर तारकासुर ने शिवजी के पुत्र के हाथों मृत्यु का वरदान मांगा, क्योंकि वह सोचता था कि शिवजी जी का कभी विवाह नहीं होगा और विवाह नहीं से पुत्र भी नहीं होगा, ऐसे में उसकी मृत्यु भी नहीं होगी। वरदान मिलने पर तारकासुर जनता पर अत्याचार करने लगा और लोगों ने शिवजी जी के पास जाकर तारकासुर से मुक्ति दिलाने की प्रार्थना की। फिर शिवजी ने पार्वती से विवाह किया और कार्तिकेय पैदा हुए। कार्तिकेय ने बड़ा होने पर राक्षस तारकासुर का वध किया। भगवान स्कंद यानी कार्तिकेय की माता होने के कारण इन्हें स्कंद माता कहा जाता है। पुराणों में स्कंद माता की कुमार और शक्ति नाम से महिमा का वर्णन है।
नवरात्रि स्पेशल में हमने आपको बताया कि माँ स्कंद माता की पूजा अर्चना कैसे करें, माँ की पूजा का लाभ आपको कैसे मिल सकता है ये भी बताया। साथ ही स्कंद माता का नाम स्कंद माता कैसे पड़ा ये भी बताया। कल हम आपको बताएंगे छठे दिन के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।